Hello my dear students, Magnet Brains के Hindi चैनल में आप सब का स्वागत है, मैं हूँ आपकी English Teacher प्राची वर्मा और आज हम हमारी Unit 2 जो है It So Happened की उसका Chapter Children at Work जिसका First Part हम Read करके Explanation उसका समझ चुके हैं, अब बारी हो सके Second Part को पूरा करने की और इस Second Part सिर्फ दूसरा हिस्सा नहीं है, यह Final हिस्सा है, इ सबसे पहले तो एक छोटा सा Explanation देख लेते हैं कि इसमें क्या होने वाला है, सबसे पहले है, वेलू follows his friend through the crowded streets to a big building, वेलू अपनी उस दोस्त का उस लड़की का जो कच्रा बीन रही थी, उसका पीछा करते-करते उस पूरे भीड़ वाले इलाके से बड़ी-बड़ी इमार के एकदम पीछ है, एक बड़ा सा धेर है, यह कह सकते है, एक डस्ट बिन है, गार्बेज बिन है, जहां कच्रा इखटा होता है, वेलू wonders why they are there at all, और वेलू को यह चीज बिलकुल समझ में नहीं आती है, कि यह लोग वहां चाके करेंगे क्या, तो चलिए देखते हैं कि and never stopped for anyone, उसने जैसे तैसे उस लड़की का पीछा किया, बहुत तेज भाग रही थी वो लड़की, स्टेशन से निकल कर, क्योंकि उसने कहा था ना चलने के लिए, और उसने पीछे मुड़के भी नहीं देखा था वेलू को, कि यह मेरे पीछे आ भी रहा है, कि नहीं, उसने भागने की जैसे तैसे उसके सपास पहुचने की कोशिश करी, सेशन से निकलते वक्त, जब वो रोड़ पर पहुचे, तो वेलू ने एक अनोखी चीज पर ध्यान दिया, कि गाड़ियां जो है, जो रोड है, जैसे यह बात चैने की हो रही है, तो यहाँ पर जो रोड है, वो चलती जा रही है, गाड़ियां रुकी ने रही है, किसी के लिए लोग रोड क्रोस नहीं कर पा रहे हैं, गाड़ियां का भी रुखती नहीं है, कि हाँ हम रुख जा रहे हैं, आप रोड क्रोस कर लो, गाड़ियां तो चलती चली जाती है, smoke and dust flew at him from all sides गाडियों के चलने की वज़े से और क्योंकि वह एक शहर था तो वहाँ पे धुआ गाड़ी से निकलने वाला धुआ फैक्टरी से निकलने वाला धुआ इन सारी चीजों के जो धुआ धूल मिट्टी सब कुछ था वो चारो और से वेलू के उपर आ रहा था making his head spin और उसका सर घूम रहा था इस वज़े से head spin मतलब giving him a headache making him feel dizzy बहुशी हलकी सी लगती है ने सर घूम रहा है वैसा लगने लग जाता जब बहुत ज़ादा dust धुआ या आप बहुत तेज गर्मी धूप में रहते हैं तो आपको ऐसा लगता है ना कितनी गर्मी हो रही है तो आपको गर्मी की वज़े से चक्कर आते हैं बस वही चीज यहां पर है तो वो जैसे तैसे उसने लड़की का पीछा किया उसके पास गया उस भीड़ वाली जगे से रेलवे से से निकल कर बड़ी बड़ी इमारतों के पास वो लग जा रहते वहां पहुचने के रास्ते में वेलू ने ध्यान दिया कि रोड क्रॉस करने की किसी की हिम्मत नहीं होती होगी क्योंकि गाड़ियां किसी के लिए रुपती नहीं गाड़ियां तो चलती चली जाती है और फिर उसके बाद में वहां से इतना धुआ इतनी धूल मिटी चारो और से वेलू के उपर आ रही थी तो उसको उसका सर भूम रहा था उसका सर दर्द देने लग गया था क्यों क्यों कि आप हम अगर शहर में रहते हैं तो हमें कहीं न कहीं इन सब चीजों की आदत रहती हैं कि धूल मिटी है धूप है प्रदूशन है लेकिन गाओं में रहने वाले लोकों के लिए यह सब कुछ बहुत ही ज़दा नया होता है अगर उन्हें पता भी है कि उनका वहां जाके धूल मिटी और धूप और गर्मी इन सब चीजों से पाला पढ़ने वाला है तो उनका शरीर उस चीज के लिए तैयार नहीं रहता है तो इस प्रकार they had to wait for a long time before they could find a gap to run through gap to run through का मतलब गया हो जाएगा कि मतलब कुछ गाड़िया चली गही है और गाड़िया दूर से आ रही है ऐसे ही road cross करते हैं जब वो काफी दूर पर रहती है दूसरी गाड़िया तो हम सुचते हैं हम धीरे धीरे करके road cross कर लेंगे तो उनको बहुत देर का इंतजार करना पड़ा ताकि एक gap उनको मिल जाए ताकि वो road को cross कर सके वेलू kept hesitating and the girl finally dragged him to the other side hesitating का मतलब होता है जिजक ना वेलू जिजक रहा था है ना उसे लग रहा था कि मैं कैसे road cross कर पाऊंगा उसे डर लग रहा था गाडियों से लेकिन क्योंकि वे लड़की तो यहां पर बहुत ट्रेंड थी यह सब कुछ करने के लिए बाहर ही घूमती रहती थी तो उसे यह सारी चीजा आती थी तो उसमें इतनी हिम्मत थी कि उसने वेलू का हाथ पकड़के उसको दूसरे तरफ सड़क के दूसरे पार ले आई लेकिन उसे यह समझा रही थी वोई लड़की कि तुम अगर ऐसे धीरे धीरे चलोगे अगर आप रोड के बीचों बीच ऐसे चलोगे तो तुम्हारी चटनी बन जाईगी इस तरीके से उसने उसे समझाया तो क्या हुआ कि उनको पहले तो बहुत देर तक रस्ता ढूड़ना पड़ा कि किस तरीके से बीच में थोड़ा सा गैप आये थोड़ा सा थोड़ी जगा आये निकली हुई गाड़ी और आने वाली गाड़ियों की बीच की वो सड़क को पार कर सके उसके बाद में जैसे तैसे उस लड़की ने वेलू का हाथ पकड़के एक तरफ से दूसरी तरफ उसको सड़क पार करके ले गई और वो उसको बोलती है कि तुम्हें तरह धीरे धीरे चल रहे हो गाये चरा रहे हो क्या अगर तुम रोड के बीच में इस तरीके से खड़े हो जाओगे या धीरे चलोगे तो तुम्हारी चटनी बन जाएगी तो ऐसे वो उसको वर्निंग देती है वेलू's heart was still beating fast और इस पूरे अनुभव से वेलू का दिल बहुत तेजी से धड़क रहा था डर के मारे उसने अब पीछे अपने सेंट्रल स्टेशन देखा जहां से वो लोग आ रहे थे और उस चलते हुए ट्राफिक को देख रहा था गाड़ियों को वो देख रहा था जो बहुत तेजी से चल रही थी जब वो सड़क के उस पार चले गए और उसने पीछे मुड़के देखा स्टेशन को और उस रोड को तो वो इतनी तेज चलती हुए रोड को देख के सोच रहा था कि मैं हम लोग इसको पार करके आ कैसे करें इतनी भीड इतनी देश चलती हुई गाड़ियां इतनी में रोड एकदम तो मैंने इसको पार कैसे कर लिया यह सोचकर उसको घवराट हो दी थी they walked along the side of the road under some huge signboards signboards तो एक तो वो होते हैं जहां roads के लिए बनाया जाते हैं गाड़ी चलाने वालों के लिए speed breaker है या फिर आगे रास्ता खतम है या फिर road cross करने की जगह है zebra crossing है इस तरीके के red और white clear के boards होते हैं उनको भी signboards कहते हैं और उसके साथ-साथ यह भी होते हैं दिवाई की दुकान होती है पंचर की दुकान होती है इंसारी चीजों की भी बोड़ लगे रहते हैं तो उनको हम कहते हैं sign words की नीचे तो आप ऐसे imagine कर सकते हैं कि किस प्रकार road बनी हुई है ना ये footpath है है ना आप इस चीज को अपने आप से सोच सकते हैं और ये main road है इस तरीके से ये road बनी हुई है तो यहाँ पर sign बन्यान शैस्कस付 दिखाही दे रही है यह संगर पर थे और बने गड़े थे और और वो मिन लग ऑट थे बैन सबर्दन तो road cross करने के बाद वेलो का दिल इतनी तेज धड़क रहा था वो अपने आज पास कि मैं शहर को अच्छे से देख रहा था कि क्या क्या नई चीजे शहर में उसे दिखती हैं और जब उसने road cross करने के बाद पीछे मुड के station को और road को देखा तो उसको और डर लग गया कि हाए मैं इसे कैसे यहां से पार करके आ गया मतलब उसे अब भी विश्वास नहीं हो रहा था कि मैं कैसे यह ज्रास्ता पार कर लिया है उसके बाद में वह यह सोचता है वह रोड पर चल रहे थे फुट्पाथ पर जिसके उपर साइन बोड लगे थे या फिर एदवर्टीसमेंट के बोड लगे थे और काय काय के बोड थे उसमें टायर का एड था बन्यान का एड था और पैन का एड था और एक महिला ऐसे नहीं पढ़ रहा था, so he didn't know what it meant, इसलिए उसको समझ में नहीं आ रहा था कि वो क्या लिखा हुआ है, the girl turned on to a wide bridge and walked up, और उस footpath पर चलते चलते एक बड़े चोड़े से पुल के ऊपर वो मुड़ गई, पुल की तरफ वो मुड़ गई, और वेलू वहाँ पर रुख गया, वे रेलिंग लगी रहती ना, bridge के दोनों तरफ, boundary के लिए, तो वो उसने ऐसे जहाग करके उसके नीचे देखा, under him the road ran into the city, in the distance he could see huge buildings and towers and more roads, उसने अपने नीचे देखा, तो नीचे भी road जो थी, वो city के अंदर जाले थी, वो जो road थी, ये लोग यहाँ उपर की तरफ मुड़ गए और road आगे जाके जो शेहर के अंदर चली गई थी, station से शेहर के अंदर चली गई थी, तो उसने दूर तक देखा, तो वो road जो है, वो बड़ी-बड़ी इमारत है, बड़ी-बड़ी building वहाँ पर जा रहे थी और और बहुत सारी roads उसको देख रही थी, जो ये शेहर के उचे नीचे bridge होना आम बात है, लेकिन ये चीज़ वेलू के लिए आम बात नहीं थी, उसे ये सब देख के बहुत ही आश्यर हो रहा था कि हवा में रोड, जमीन पे रोड, जमीन के नीचे रोड है ना, इस प्रकार से वो सारी चीज़े देख कर बहुत ही अच्शम्वि चल पाया है, वो ऐसे मुड़ी एक bridge की तरफ, ठीक है, और bridge की तरफ मुड़ी तो वो उसकी पीछे-पीछे मुड़ा और उसने उस जो bridge की जो boundary थी, वहां से नीचे जहाग कर देखा, तो उसने देखा कि जो road थी, वो आगे शहर में जा रही थी, जहां बहुत सारी इमारते और बहुत चारी road, बहुत बड़े-बड़े tower, यह सारी चीज़ने उसे देखने मिल रही थी, see, that big building with the wall around it, वो लड़की उसे बताती है, वो देखो, वो बड़ी से building देखो, जिसके चारो तरफ दिवारे हैं, if you are not careful, you will soon be counting bars there, तो counting bars का मतलब क्या हो जाएगा, सलाखें गि तो इससे तो यह समझ में आ जाता है कि वो किसकी बात कर रहे हैं, jail की बात कर रहे हैं, कि अगर तुमने ध्यान नहीं दिया, तुमने खुद का ध्यान नहीं रखा, तो तुम बहुत जल्दी वहाँ पर सलाखें गिन रहे होगे, मतलब jail में आपको डाल दिया जाएगा, the girl grind and pointed at a huge building उसने मुस्कुरा कर मतलब ऐसे बहुत अच्छी मुस्कुराट नहीं दी ऐसे उसको warning देती हुए उसको धंकी देते हुए उन्होंने ये मुस्कुराट दी कि अगर तुम्हें साथ तुम्हें ध्यान नहीं देना तो तुम्हें जेल में डाल देंगे and pointed at the huge building वो जेल की तरफ ऐसे उंगली दिखा कर बोलती कि वो देखो इतनी बड़ी building है जिसकी चारों तरफ दिवारे हैं अगर तुम्हें ध्यान नहीं दिया तो तुमको इस building में जेल में डाल दिया जाएगा वेलू squinted and read the tamil sign अब क्योंकि वहाँ पे tamil इस्तमाल होती है tamil nadu है वहाँ tamil भाशा इस्तमाल होती है तो वहाँ पे tamil के sign में लिखा हुआ था central jail है ना वेलू squinted उसने थोड़ा सा ऐसे बिचक के थोड़ा सा देखा कि क्या बोलना चाहरी है यह और उसने जैसी देखा तो उस पर central jail लिखा हुआ था why I haven't done anything wrong तो वह बोलता है कि ऐसा क्यों बोल रहा हो मैंने कोई गलत काम थोड़े ही किया है है ना तो क्या होता है वह उसको warning देती है जेल के बारे में एक तरीके से वह लड़की उसकी गाइड बनी हुई है कि शहर में वेलू क्या करेगा तो वह उसको बोलती है कि अगर तुमने थोड़ी भी लापरवाही करी तो तुमको पुलिस उठाके यहां सलाकों की पिछे डाल देगी जेल में डाल देगी और उसके बाद में वो बोलती है कि जब उसने ये warning दी उसको जब उसने वेलू को ये धंकी दी तो वेलू डर जाता है और देखता है कि वहां Central Jail लिखा हुआ है Central Jail को पढ़कर वो और डर जाता है और पूछता है कि अरे ऐसा क्यों बोल रहे हो मैंने ऐसा कुछ किया थोड़ी ना है मैंने कोई गलत काम थोड़ी ना किया है इस प्रकार वो उसको डराती है फिर वो बोलती है you don't have to do anything just don't get caught that's all वो कहती है कि तुमको कुछ करने की जरूरत नहीं है बस पकड़े मत जाना है ना बस इतनी सी बात है वोट ड़स शी मीन वेलू वंडर्ड उसका कहने का मतलब क्या था ये वेलू को समझ में नहीं आ रहा था meanwhile the girl was already heading down the bridge with the sack on her shoulder अपने कंदे पर उस बोरे को लाद कर वो उस जिस ब्रिच पर उन लोगे ने चड़ना शुरू किया था अब वो उस ब्रिच से उतर रहे थे what was in it he had seen her putting plastic cups into it at the station अब उस बोरे को देख के वेलू सोच रहा था कि इस बोरे में आखिर है क्या मैंने तो इसको plastic cup उठा के डालते हुए देखा था इस बोरे में अब इस बोरे में क्या है दरसल ये सब के खटा क्यों कर रही है वेलू को इस बारे में कुछ नहीं पता था तो उसको jail के बारे में धंकी देने के बाद या डराने के बाद वो लड़की उसे कहती है कि तुम को कुछ गलत करने की दरूरत नहीं है बस तुम कुछ करते हुए पकड़े मत जाना तो तुम बच जाओगे अब वेलू सोच रहा था कि इसने मुझे ऐसा क्यों कहा क्योंकि इसके समझ नहीं आ रहा था कि सही गलत क्या होता है क्या लीगल होता है क्या इलीगल होता है ये सारी बाते वेलू इन सब चीजों से अंजान था अब वो जब नीचे उदर रहे थे किससे उस पुल से जिसको उन्होंने चड़ना शुरू किया था तो वहाँ वो अपना बोरा लादी हुई थी वो लड़की और आगे-ागे चल रही थी तो वेलू उस बोरे को देख के सोच रहा था कि आखिर इस बोरे में ऐसा क्या है वो बोलती है things, bottles, papers तो वो बोलती है चीजें है, bottle है, paper है इस तरीके से वो बताती है वो सुचता है कि ये गंदी, bottle, खराब, paper इन सब चीजों का ये क्या करेगी है ना लेकिन उसे और सवाल पूछने में शर्म आ रही थी कि अगर मैंने और सवाल पूछे तो ये क्या सुचे गी मेरे बारे में सुबह का वक्त था लेकिन जो जमीन है, तार की बने हुई जमीन रहती है ना, road जो रहती है और ये लोग नंगे पैर चल रहे थे, तो सुबह का वक्त था और सूरज इतनी तेज चमक रहा था कि road गरम हो गई थी है ना, सड़क तप रही थी और उसके चलने की वज़े से वेलू के bare feet याने, bare का मतलब हमने सबसे शुरू में देखा था, bare का मतलब होता है खाली नंगे पैर जो थे उसके, वो जल रहे थे, it was not like walking on a mud road क्योंकि वो गाउं में रहता था, तो उसको ये चीज नहीं पता थी कि सड़क कैसी होती है या सड़क पे नंगे पैर चलना कितना problem वाला हो सकता है, कितनी दिक्कत की बात हो सकती है वो तो मिट्टी वाली सड़क पे चला था, जो की ट्राक्टर वगेरा चल चल के घास पर बना देते है रोड एक आसान सी खुदी हुई रोड रहती है, और वो गभी इतनी गरम नहीं होती कि हमारे पैर तपने लग जाएं लेकिन यहां पे वेलू के पैर तप रहे थे जब वेलू ने उस लड़की से पूछा, कि तुम उस बस्ते में क्या इखटा कर रही हो तो उसने कहा चीजें हैं, बॉटल हैं, कागज हैं, इस प्रकार से उसने उस बात को टाल दिया वेलू को अभी भी समझ में नहीं आ रहा था कि यह उसका करने क्या वाली है लेकिन उसे और सवाल पूछने में शर्म आ रही थी और फिर उसको यह भी एहसास हुआ कि इतनी तेज धूप हो गई है सुभा के वक्त ही इतनी धूप हो गई है कि सूरच की रोशनी से, सूरच की गर्मी से जो जमीन है, जो सड़क है वो गर्म हो गई है और मेरे पैर जल रहे हैं यह बिल्कुल भी मिट्टी की सड़क पर चलने जैसा नहीं है यह तो बहुत दिक्कत है वो शोक का मतलब होता है भीग जाना भीगो लेना जैसे आपने कॉटन को लेते हैं, रूई को लेते हैं, बड़ी सी रूई लें और उसको पानी में डुबा जे तो वो पानी से भीग जाती है उसको कहते हैं सोक दो टाइप की शब्द होते हैं, एक होता है ड्रेंच एक होता है सोक दोनों का मतलब हम ऐसे बताएंगे तो वो भीग नहीं होगा यहां भी कहेंगे कि वो पसीने से भीग चुका था इस ड्रेंच का मतलब होता है गीला हो जाना और सोक का मतलब होता है पानी को अपने अंदर एब्जॉब कर लेना मतलब हम एब्सॉब नहीं करते पानी को जैसे कॉटन भीगी नहीं होती है कॉटन डूबी होती है किसी कीली चीज में डूब जाना उसको एब्सॉब कर ले रहा वह जाता है सोक जैसे यहां पर यह हम ऐसा कह सकते हैं वह इतना पसीना आगया था कि वह पसीना ऐसे जमा हुआ उसके चहरे पर वह बारिश से नहीं भीगा था वह द्रेंजड नहीं था वह पसीने से भीगा था ऐसा भीग जाना कि उस चीज को एब्सॉब करके नॉर्मल हो जाना जैसे कि आपने बड़ी खाई होंगी तो सोया बड़ी को पानी में डालेंगे तो पानी में भीगती नही दोएंगे और उसको निकाल कर रखेंगे तो हम कहेंगे कि वो पानी में भीगी हैं वो ड्रेंजड हैं ठीक हैं इस प्रकार से जो है यह मीनिंग चलती है अब he tried her to walk in the shade and keep up with the girl at the same time उसने आस-पास की पेडो की वज़े से चाहं बन रही थी उस चाहं में चलने की कोशिश करी और साती सात उस लड़की का पीछा करने की भी कोशिश करी बतलब वो चाहं में चलने की कोशिश करता कि चाहं में उसके पैर ना जले और उसके साथ-साथ ल रही है पता नहीं खाना खाने के लिए कितरा दूर जाना पड़ेगा आफ्टर ओल्मोस्ट एन आर वोकिंग इस टॉब इन फ्रंट ऑफ बिग बिल्डिंग एक घंटे तक चलने के बाद एक बड़ी सी बिल्डिंग के सामने जाके वह रुख गए श्री राजा राजेश्वर प्रसन्ना कल्याना मंडपम रेड वेलू स्लोली यह अब अपने अगर मूवीज देखी होंगी तो आपको पता होगा कि कल्याना का मतलब क्या होता है यहां शादी का फंक्शन चल रहा है यह ना कल्यानम बोलते हैं ना साउथ की लांगविज में कल्यानम को मतलब होता है कि अब यह क्या लिखावा था श्री राजा राजेश्वरी प्रसन्ना कल्याना मंड़ब तो मंडप हम से क्या समझ में आता है कि मंडप भी कहा लगता है शादी में लगता है तो बस उसी तरीके से उस बोट पर जहां वो बिल्डिंग में जा रहे थे अंदर वहाँ वेलू ने क्या ये चीज़ पढ़ी और वो इससे समझ गया कि ये एक शादी का function चल रहा है तो फिर इसके बाद क्या होता है सबसे पहले तो कि वो पसीने से इतना लत्पत था कि उसने कोशिश करी कि वो छाओं में चले और साथी साथ उस लड़की का पीछा गरते रह उसको तो फिर एक घंटे तक चलने के बाद वो लोग कहां पहुचे एक शादी के function में पहुचे और उस बड़ी सी इमारत के उपर नाम लिखा हुआ था कि इसकी शादी यहां पर हो रही है किसकी शादी का मंडब यहां पर है तो आब यहां पर क्या हुआ a sign with letters made of flowers said मतलब फूलों से अक्षर बना के लिखे हुए थे और वहां पर दूला और दुलहन का नाम लिखा हुआ था ठीक है क्या था जेवी विनैगन और ब्राइड का नाम था रानी ठीक है दूले का नाम यह था और दुलहन का नाम रानी था वेलू स्टेट अड़ बिग कार्व पांग आउटसाइड वेलू ने उन बड़ी बड़ी गाड़ी ओं को देखा जो कहां बाहर पार्क की हुए थी लगी हुए थी वन अफ दो कार्वार गार्लैंट और एक कार ऐसी थी जिसके उपर बहुत वहां माला चड़ी हुई थी फ फूल माला आए और फूल रोजे से चिपके हुए रहते हैं गुलाब के फूल बस वैसे ही सजी थी वो गाड़ी दगर्ल लुक्ट अराउंड पूल वन आफ कुट्ली एंड स्टके टेनर है उसने इधर देखा कि मुझे कोई देख तो नहीं रहा और उसने वह फूल को एक गाड़ी पे से फूल को निकाला और अपने बालों में लगा लिया तो फिर क्या हुआ कि वहां पे दूला और दुलहन के नाम लिखे हुए थे बोट पर कि किस की शादी हो रही है और बहुत सारी बड़ी बड़ी गाड़ियां बाहर पार्क की हुए थी लगी हुए थी गा गालिया कम ओन शी सेड आर वी गोइंग टूइट है वो बोलती है कि अरे आओ तो लड़का पूछता है वेलू पूछता है कि क्या हम यहां खाने खाएंगे आस्ट वेलू लुकिंग अट यूज हॉल और पीपल इंसाइड अंदर के लोग और बड़े-बड़े इस मकान को इस बड़ी से हॉल को देख कर वेलू ने ऐसा पूछा कि हम यहां काना खाएंगे उसको विश्वास नहीं हो रहा था तो लड़की बोलती है होपस ऐसे करके उसने मजाख में बोला सेड़ गर्ल शेकिंग हर थम अंडर इस नोज उसने अपने ना की पास ऐसे करते हुए बो लोग चले गए तो उसने उसे बोला लड़की नी बोला की आरे चलो तो वो बोलता है हाल को देख कर बड़े-बड़े लोगों को देख कर बोलता है कि हम यहां घाना खाएंगे तो उसका मजाख उडाते हुए लड़की कहती है उमीरे रेखो भाई साब की रोड़ पर चीजों से ओवर्फ्लो हो रही थी ठीक है टू गोट्स वर स्टैंडिंग अन्द पाइल दो बक्रिया जो थी वो उस पूरे धेर के ऊपर खड़ी हुई थी फाइटिंग फॉर अबनाना लीफ एक केले के पत्ते के लिए दो जो बक्रियां थी वो आपस में घीचतानी कर रही था, there was a rotten smell in the air और हवा में एक पदबू थी जो की सड़े हुए खाने की होती है, the girl picked up a squashy banana and held it out to Vailu, here is your food, वो बोलती है, here is your food, यह लो तुमारा खाना, एक अजीब सा दबा हुआ सा जैसे, किसी बनाना को ऐसे पिछका दिया जाता है, बहुत जादा तेजी से नहीं, पर तब जाता है, पुरान उनने की वज़े से उस पर काले काले दाग आने लग जाते है, बस वैसा squashy crushed कह सकते हैं, उसको वैसा केला उसने वाहां से उसको उठा के वेलू को दे दिया, कि यह लो यह तुम्हारा खाना है, ठीक है, तो क्या होता है, एक बड़ा सा कूड़ा दान घूम रही थी, उस धेर में से उस लड़की ने एक केला उठा कर वेलू को ऐसे दिया, फेक के कि यह लो तुम्हारा खाना, और जो केला था बहुती बुरी हालत का हो रहा था, सडा हुआ केला था वो और ऐसे पिचक गया था, वेलू वास शॉक्ट, वेलू यह देखकर वो ऐसे छी करके बोलता है, तुमको क्या लगता है, मैं कोई कुटा हूँ, I only take untouched food, here's some more, catch, वो बोलता है कि मैं सिर्फ अचूत खाना खाता हूँ, जो साफ सुतरा है, किसी और का खाया हुआ नहीं है, तब ही वो बोलती है, कि यह लो यहाँ और है, और वो उसको एक दे देती है, तो जैसे ही वो उसको ऐसा पिचका सा बनाना देती है, केला उसको देती है, तो वो एकदम से शौक हो जाता है, और वो बोलता है, वेलू, क्या हम इनका बचा हुआ खाना खाएंगे, हां, तुमको क्या लगता है अच्छी, मैं कोई कुटा थोड़ी ना हूँ जो बचा हुआ खाना खाऊ, मैं तो सिर्फ अच्छूत साफ सुत्रा खाना खाता हूँ, तब ही वो लड़की बोलती है, येलो, यहाँ एक और है, और वैसे करके उसको वड़ा दे देती है, वेलू लुक्ड आट इट विद डिस्टेस्ट, डिस्टेस्ट मतलब बिलकुल बुरा सी बुरी सी शकल बनाके ऐसे कि ये कितना खराब होगा, कितना बुरा टेस्ट होगा इसका, ये सोच कर उसके स्वाद के बारे में कि वो खराब होगा, वो बासा खाना होगा, ये सोच कर वेलू बहुत ही बुरा सा मूँ बनाके उसको देखता है, come on hero, eat it, you think I like it, तो तो वो ब॓लती है कि come on, वो इसको hero बोलती है क्योंकि वो इतने नखरे दिखा रहा था, उसे नहीं पता है यहाँ जीवन कैसा है, इसलिए वो नखरे दिखा रहा था, तो वो इसको बोलती है come on hero, are you are hero, khālo लो इसको, तुमको क्या लगता है, मुझे ये अच्छा लगता है I told you you will find something to eat Don't think I have money to buy food for you वो उसको बोलती है कि तो ऐसा मैंने कहा था कि मैं तुम्हारे लिए कुछ खाने का ढूंड लूँगी अब ये मत समझना कि मेरे पास पैसा है तुमको खाना खिलाने के लिए तो वो उसको क्या बोलता है वेलू से ऐसे अरूची से देखता है कि कितना बुरा सा खाना है तो वो उससे बोलती कि अरे हीरो खालो इसको क्योंकि तुम्हें क्या लगता है कि मुझे ये खाना धेर में से ढूंड के पुराना बासा खाना पसंद है लेकिन मैंने ये कहा था कि मैं कुछ ना कुछ तो तुम्हारे लिए खाने का धूंडी लूँगी है ना और फिर उससे बोलती है कि ये मत सोचना कि मेरे पास पैसे आए कि मैं तुम्हें खाना खरीद के खिलाऊं ठीक है वो उससे बोलती है कि जो मिल रहा है अभी वो खालो जब तक तक तुम्हारे पास पैसा नहीं आ जाता स्क्वीज़ िम मतलब ऐसे दबा दे न स्क्वीज़ का मतलब तो वैसे इसे पिछकाना होता है तो वैसे ये पेट में रोड उठती है जब हम भूके होते हैं बस वही चीज़ वेलू के साथ हुई स्क्वीज़ बहूग हुआ हुआ दरद हुआ he gulp down the banana and vada his stomach felt better immediately gulp down मतलब swallowed quickly without chewing क्योंकि अगर उसे चबाता उस खाने को तो उसे स्वाद आता जो की अच्छा बिल्कुल भी नहीं था तो उसने जैसे तैसे खाना पेट में भर लिया बस ऐसे तुकड़े करके सीधा निगल लिया तो उसने जल्दी से बनाना वो केला और वो वड़ा निगल लिया और उसके पेट को थोड़ा बहतर लगा कि उसने कुछ तो खाया आखिर पेट के पास कुछ तो गया तो वो उसको बोलती है कि अभी तुम्हें जो मिल रहा है वेलू तुम वो खालो क्योंकि अभी तुम्हारे पास पैसे नहीं है जब पैसे आ जाएंगे तब तुम खरीद के खालेना ठीक है और वेलू थोड़ा सा जिजक रहा था लेकिन उसका पेट इतनी तेस दर्द कर र उसने दस बार यही चीज और बार और वो खा सकता था बट गर्ल कुड ओनली फाइंड वन मोर बनाना विच सी एट हरसेल्फ उस लड़की को सिर्फ एक ही बनाना और मिला था जो उसने खुद खा लिया तो वो उसको कैसे देती वो अगर सब कुछ उसको दे देगी तो वो अगर तुम अभी भी भूखे हो तो तुम लंच तक वेट करो हमें अच्छा खाना लंच तक मिल जाएगा वो उससे बोलती है कि तुम्हें अगर भूख लगी है तुम रुख सकते हो मुझे कोई परिशानी नहीं है लेकिन मुझे काम करना है तो मैं जा रही हूं तो वो खुद ही महसूस करता है कि मैं दस बार ऐसे ही केला और वड़ा खा सकता था पर मैं नहीं खा पाया क्योंकि वहाँ तो था नहीं और एक और केला उसको मिला था उस लड़की को जो उसने खुद खा लिया था तो वो उससे कहती है कि अभी इन लोगों ने सिर्फ नाश्टा किया है इसलिए ये खाना बचा है अब जब वो लंच कर लेंगे तो उसके बाद और खाना बचेगा तो तुम वो खाना खा सकते हो इस तरीके से वो उसको बोलती है और वो ये कहती है कि तुम्हें वेट करना sack heap का मतलब होता है धेर ठीक है तो उसने वहां धेर में से कुछ बॉटल उठाई और अपने बोरे में डाली and then she walked off, वह वहां से चल दी, चल पड़ी, वेलू panicked, panicked मतलब was very worried, इक दर जाते न अपन की अरे अब क्या करे, अब क्या होगा तो एक दम से वह चौक गया कि अरे क्या करूं मैं, he realized that if the girl left him, he had no idea where he was and what to do, वो इसलिए ढर गया क्योंकि जब जाने लगी, तो उसको यह एहसास हुआ वेलू को, कि अगर यह लड़की चली गई, तो फिर मैं क्या करूंगा, मुझे तो कुछ bottle बीन कर अपने बोरे में डाली और चल दी, तो तब ही वो डर गया वेलू, यह सोच कर कि अगर यह चली गई, मुझे छोड कर तो मैं क्या करूंगा, तो फिर क्या होता है, it was better to stick to her, उसके साथ रहना ही अच्छा है, she seemed to know her way around, यहाँ पर चीजें कैसे चलती हैं, पीछे पीछे भागने लग गया, ए, he called, he did not even know the girl's name, उसको एकदम से उसको बुलाते वक्ती ऐसास हुआ, कि वो तो उस लड़की का नाम भी नहीं जानता था इतनी देर से, ए, करके उसने बुलाया, ए, what is your name, उसने पूचा कि अरे तुम्हारा नाम क्या है, he asked her in behind her, she stopped and turned around उसने जब ऐसे चिलाते हुए, उससे नाम पूचा, क्योंकि उसको लगा कि इसके साथ रहने में ही मेरी बलाई है, तो उसने दौर लगा दी उसके पीछे, और उसने जैसी उसको चिलाया, वेलु को एसास हुआ कि मैंने तो इस लड़की का नाम ही नहीं पूचा अभी तक, तो वो चिला के उससे पूचता है कि तुम्हारा नाम क्या है, तो वो लड़की रुक के पीछे मुड के देखती है, ओहो, so you have been following me around without even knowing my name, वो कहती है मतलब तुम मेरे पीछा कर रहे थे इतरी देर से, मेरे पीछे पीछे चल रहे थे और तुम्हें मेरा नाम ही नहीं पता कहती है, जया, जया उसका नाम था, तो हमें हमारी second lead character का नाम पता चल गया है, जो कि वेलू के बाद है, जया, I am not following you, वो इसको बलता है, मैं कोई तुम्हारा पीछा भीछे नहीं कर रहा हूं, what then, who got your food, तो वो बलती है कि तो फेर, तुमको खाना किसने दिया, can I come with you, where are you going वो बलता है कि क्या मैं तुम्हारे साथ आ सकता हूं, तुम कहां जा रही हो, come if you want, this bag is full, I have to go home to get another one, बलती है ठीक है, चलो मेरे साथ, मेरा ये जो बाग है, जो बोरा है, ये भर चुका है, तो मुझे दूसरा बोरा लेने के लिए घर जाना पड़ेगा, तो तुम मेरे सकते हो, तो जया यहां पर बोलती है कि ओहो, तुम मेरा इतनी देर से पीछा कर रहे हो, तुम को मेरा नाम भी नहीं पता, मेरा नाम जया है, तो वो उससे बोलता है कि मैं आपका पीछा नहीं कर रहा हूं, लेकिन क्या मैं आपकी पीछे पीछे आ सकता हूं, क्या मैं आपक सकते हो तो यह कहानी जो है Children at work में इस कहानी से हम को यह पता चलता है कि बच्चे जो की गरीब होते हैं और जिनका पालन पोशन करने वाले उनके माता पिता या उनके कोई गार्जन उनके साथ नहीं रहते हैं वो खुद का जीवन यापन कैसे करते हैं वो खुद अपना जीव तो वहाँ जया को धक्के मार के निकाल दिया जाता और इनको खाना अ खाने भी नहीं मिल पाता तो इस प्रकार से लोग अपनी करूड़ता इन बच्चोंपे दिखाते हैं पर वह यह नहीं समझपाते कि यह बच्चे कितने मजबूर होते हैं और अगर ये बच्चे धीट होकर आपके पीछे पढ़े हुए हैं भीक मांगने के लिए या उनसे कुछ खरीद लो आप इस चीज के लिए तो आप ये भी नहीं समझ पाते हैं कि शायद उनके ऊपर इस चीज का दबाव डाला जा रहा होगा तो इनक कहानी इसकी समरी और इस कहानी के बारे में और जानने के लिए आपको जाना पड़ेगा इंडिया के नंबर वन हंड्रेट परसंट फ्री ओनलाइन एड्यूकेशन देने वाले प्लाटफर्म पर जो की है मागनेट ब्रेंस टाइप करें गूगल पर जाके मागनेट ब्रेंस पर जाएगी सारी यूनिट और उस यूनिट में कवर किये हुए टॉपिक की तो जिस भी टॉपिक को आपको देखना है वाचनाव पर जाएं और वीडियो को स्टार्ट करें वीडियो शुरू से लेकर आखरी तक पूरा देखें ताकि आपकी सारी डाउट्स क्लियर हो जा सब्सक्राइब से आपको मागनेट प्रेंस पर 100% फ्री ऑनलाइन शिक्षा मिलती है तो इस वीडियो को लाइक करना तो बनता है आगे की अपडेट के लिए हमारे चानल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और अपने दोस्तों से इस वीडियो को शेर जरूर करें मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक के लिए थांक यू